फर्जी फेस्बुक आकाउंट पर दोस्ती कर ब्लैक मेलिंग को देते थे अंजाम वीडियो कॉल के साथ आडल्ट वीडियो जोड कर मांगते थे रंगदारी पुलिस ने गैंग का बंडा फोड कर छे आरोपियों को किया गिर्फतार दिल्ली पुलिस की ग्रिफत में खड़े ये छे बदमाशों बले ही देखने में भोले बाले दिख रहे हो और आपको बता दे की वैसे तो ये कम पड़े लिखे भी हैं लेकिन अगर आप इनके कारना में जानेंगे तो आप हरार रह जाएंगे जी हां ये छे बदमाशों के गैंग का दिल्ली पुलिस की साइबर सैल ने बंडा फोड कर इन्हें गिर्फतार किया है दरसल ये बदमाश पहले तो फरजी फेसबुक को आकाउंट द्वारा युवाओं का प्रोफाइल खंगालते थे और फिर उसके बाद दोस्ती एकर रिक्वेस्ट बेजते थे और मेसंजर के द्वारा चैटिंग करते थे और फिर वीडियो काल कर पीड़त की वीडियो को कैप्चिर कर लेते थे और फिर उसके साथ अडल्ट वीडियो जोड़ कर ब्लैक मेलिंग का धंदा करते थे पुलिस के उनसार पिछले कई दिनों से उन्हें शिकैते मिल लही थी कि कुछ लोग फरजी प्रोफाइल अकाउंट के द्वारा पहले तो दोस्ती करते थे और फिर उन्हें फसाकर रंगदारी मांगते थे पुलिस ने मामला दर्जकर जब मामले की चांच परताल शिरू करी तो जानकारी मिली कि ये रैकीर राजस्तान के बरतपूर से चलाया जा रहा था बिरहाल पुलिस ने गैंग का बंडा खोड कर छे आरोपियों को गिर्थार किया है ये सभी आरोपि कम पड़े लिखे हैं और राजस्तान के बरतपूर के रहने वाले हैं पिलिए पुलिस की साइबर फ्राइम उनिट साइपैड ने एक महतबूर कारवाई करते हुए भरतपूर रहस्थान से छे लोगों को अरेस्ट किया है यह सारे के सारे वैक्ति एक नए तरीके का अनलाइन इक्स्टॉर्शन का और उसमें संग रहते और यह ऑनलाइं फेक प्रोफाइल बना गया अट्रक्टिव इंडिविजर्जर्स की फेक बना गया विक्तिम्स को टागेड करते थे उन्हें अफ्टर ए शॉर्ट चाट वीडि थिए भीडियो क्लियो और हुद्स के दवाइष रूरान उनको एक दूसरे स्क्रीन से डिवाइष से आड़न पोनाग्राफिक टिंव और जो वीडियो कॉल चाल रही होती थी उसका स्क्रीन कैप्चर करके एक तникомत तरीके का वीडियो पनाले से उनि एक और इस उनियुश कर और वहां से हम इनको लिया हैं इनके पास से हमें 17 फोन मिले हैं जिसमें 40 से ज्यादा लोगों के इंपक्ट जो इक्टिम्स के वीडियोस मिले हमें सब्सक्राइब करते थे या कैसे सब्सक्राइब करते थे जो इसको बना रहे हैं उसके प्रोफाइल पर जाते थे और कई लोग यह प्रिकॉशन नहीं लेते कि अपनी प्रोफाइल को कैसे रिस्टिक्ट किया जाए उसकी जो प्रेंटिस्ट है उससे उसके बारे में थोड़ी जानकारी कठा करके फिर उसको टागेट करते थे एक बंद से कितना पैसा यह सर लेते थे यह कितना समझाते गों करें तो जब भी आप शोशल मेडिया का उप्योग करें तो जरा रहे साबदान क्योंकि साबदानी ही आपका बचाओ है इसी में ही आपकी सुरक्षा है टोटल खबरे दिल्ली से राजेश खन्ना की रिपोर्ट